हेलो फ्रेंड्स मैं सुस्मा को हाड वेलकम टो माई चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा छोटी बनाई का डिजैन लेकर आई हूँ आज मैं आपको डिजैन बनाना सिखाऊंगे कि ये डिजैन कैसे बनाया गया है इस डिजैन को आप जैन स्वेटर, बच्चों के स्वेटर, लेडिज, कारडिगन, जैकेट, फ्रोग, कुर्ती, कैफ, मफलर, बेबी ब्लैंकेट किसी भी प्रोजक्ट पर अपलाई कर सकती है सभी प्रोजक्ट पर ये डिजैन बहुत सुन्दर लगता है इस डिजैन को बनाने के लिए आपको 5 के मल्टीपल फंदे लेकर 4 फंदे एक्स्टर लेने होंगे तो ये डिजैन आपके प्रोजक्ट पर इस तरह से एड़ज़्ट हो जाएगा पांच के मल्टीपल देखिए आप इसमें 5 फंदे गिन लेजिए फिर से 5 फिर से 5 फिर से 5 फिर से 5 इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके 4 फंदे होने चाहिए ये डिजैन सीधी साइड से शुरू होता है और सिरफ 6 सलाईयों में कम्प्लिट हो जाता है तो चलिए देखते हैं कि ये डिजैन कैसे बनाया गया है तो फ्रेंड जो डिजैन की पहली सलाई मैंने यहां से बनाई है वही पहली सलाई मैं आपको यहां से बुनना बता रही हूँ तो यहाँ पर मैंने लिये हैं 34 फंदे, 5 के multiple करके और 4 फंदे extra तो आप अपने project ले कोई भी border बना लीजिए, border के बाद जो फंदे बढ़ाने हो तो इसमें उल्टी side से फंदे बढ़ा कर सीधी side से इस डिजैन को शुरू करना है तो डिजैन की पहली सलाई है और सीधी side है पहला फंदा इसका hd है इसे उतारिये या उल्टा बनाएए ये आपकी अपनी मर्जी है तो देखिए 1, 2 और ये 3 इस तरह से starting में आपके ये 3 फंदे उल्टे आएंगे अब यहां से हमारा ये डिजैन शुरू हो जाएगा धागा अपनी तरफ ही रहे 3 फंदे slip करेंगे 1, 2 और ये 3 अब 2 फंदे हम उल्टे बनाएंगे धागा अपनी तरफ ही है 1 और ये 2 ये देखिए starting के 3 फंदे छोड़ कर यहां से यहां तक हमने जो डिजैन बनाया इसी को बार बार repeat करेंगे 3 फंदे slip करेंगे 1, 2 और ये 3 फिर 2 फंदे उल्टे बनाएंगे और इस बात का आप ध्यान रखिए यहां से यहां तक जब ये धागा जाएगा तो ये हलका सा लूज होना चाहिए ज्यादा tight नहीं होना चाहिए देखिए 1 और ये 2 फिर से हम इसी डिज बनाएंगे फिर से 3 फंदे इस तरह से slip करेंगे इनको बुन्ना नहीं है ऐसे ही उतार लेना है फिर 2 फंदे उल्टे 1 और ये 2 फिर 3 फंदे slip करेंगे 1,2 और ये 3, फिर 2 फंदे उल्टे 1 और ये 2 फिर से तीन फंदे हम स्लिप करेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे आपके जितने भी फंदे हों यही पांच-पांच फंदे का डिजैन बार-बार बनाते जाएए और लास्ट में आपका एक ही फंदा बचेगा इसे आप उल्टा ही बुन देजी तो पहली सलाई डिजैन की कम्प्लीट हो गई दूसरी सलाई उल्टी साइड बर दूसरी सलाई पर जो बनाए हुए फंदे हैं उनको हम उल्टा बुनेंगे जो स्लिप के वे हैं उनको हम फिर से स्लिप करेंगे तो दूसरी सलाई को आप ध्यान से देखिए पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाईए ये आपकी अपनी मर्जी है एक दो और ये तीन ये स्टार्टिंग के तीन फंदे इस तरह से उल्टे बुनने के बाद धागे को पिछे की तरफ करेंगे तीन फंदों को इस तरह से स्लिप कर देंगे अब इसके आगे से धागे को वापस अपनी तरफ करेंगे और इसे यहाँ थोड़ा सा लूट छोड़ दीजिएगा और फिर हम ये दो फंदे उल्टे बनाएंगे एक और ये दो ये स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़ कर ये हमने पांच फंदे का डिजैन बनाया है इसी को बार बार रिपीट करेंगे देखे धागे को पिछे की तरफ करेंगे एक दो और ये तीन फंदों को स्लिप करेंगे इसके आगे से धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे और फिर हम इन दो फंदों को उल्टा बुन देंगे फिर से डिजाइन को रिपिट करेंगे धागा पीछे की तरफ एक, दो और तीन फंदे स्लिप करेंगे इन तीन फंदे के आगे से धागे को इस तरह से वापस अपनी तरफ कर लेंगे ये थोड़ा सा लूच छोड़ दीजिए और इन दो फंदों को आप उल्टा बनाईए फिर धागे को पिछे की तरफ करेंगे तीन फंदे स्लिप करेंगे धागा इसके आगे से अपनी तरफ ले आएंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे आपके जितने भी फंदे हों यही पांच-पांच फंदे का डिजैन आप इसमें बार-बार रिपीट कीजिएगा धागा आपने ऐसे पीछे करना है तीन फंदों को ऐसे स्लिप करना है इसके आगे से धागे को वापस अपनी तरफ कर लेना है दो फंदे उल्टे लास्ट में फिर आपका एक ही फंदा बचेगा इसे भी आप उल्टा ही बुन दीजिए तो दो सलाईया डिजैन की कम्प्लीट हो गई है तीसरी सलाई है और सीधी साइड है पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाईए अब देखिएगा एस्टीज के बाद दो फंदे फिर हम उल्टे बुनेंगे एक और ये दो धागा पीछे और तीन फंदे सीधे एक दो और ये तीन एस्टीज के बाद दो उल्टे तीन सीधे बस इसी डिजैन को बार बार रिपेट करना है धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे धागा पी पिछे, तीन फंदे ये सीधें 탄 blessed inries is just a joke, फिर से धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पिछे और तीन फंदे ये सीधें पूरी सलाई में अब आपने ऐसे ही बनाती हुए जाना है इस करते हुए इस सलाई का वह ई इसéd masa का स्लिप an देखिए इस तरह से तीसरी सलाई डिजैन की कम्प्लीट हो गई है चोथी सलाई है और इसकी उल्टी साइड है उल्टी साइड से चोथी सलाई को हम बिल्कुल उल्टा बुन कर कम्प्लीट करेंगे इसमें भी हमें कोई फंदा सिलिप नहीं करना है सभी फंदों को उल्टा बुनते हुए फोर सलाई को कम्प्लीट कर दीजिए तो ये देखिए चार सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई अब आज ये इसकी पांचमी सलाई और सीधी साइड पर पांच में सलाई को आप ध्यान से देखे कि कैसे कम्प्लीट करेंगे पहले फंदे को उतारिये या उल्टा बनाईए एस्टीज के बाद दो फंदे ये उल्टे धागे को पीछे करेंगे अब ये जो तीन फंदे सीधे हैं इसमें से एक फंदे को हम ऐसे सीधा बनेंगे ये जो इसके बीच वाला फंदा है इन दोनो धागे के नीचे से हम सलाई डालेंगे फिर बीच वाले फंदे में सलाई लेंगे इसे इस तरह से सीधा बनेंगे और दोनो धागे के नीचे से सलाई को निकाल देंगे यहां तक हमने यह पांच फंदे का डिजाइन बनाया है, अब इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करना है, तो ध्यान से देखिएगा, दो फंदे यह उल्टे, एक और यह दो, धागा पीछे करेंगे, यह जो तीन फंदे सीधे हैं, इसमें से एक फंदे को ऐसे सीधा बुन और दोनों के नीचे से ऐसे निकाल देंगे, अब इस फंदे को सलाई से ऐसे उतार देंगे, फिर यह एक फंदा सीधा, फिर से यही पांच फंदे का डिजाइन बुनेंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, जो तीन फंदे सीधे हैं, इसके पहल सीधे को ऐसे बुन लेंगे, अब यह जो बीच वाला फंदा है, इन दोनों धागे के नीचे से ऐसे सलाई डालेंगे, फिर बीच वाले फंदे में सलाई लेंगे, इसको सीधा बुनेंगे, और दोनों धागे के नीचे से ऐसे निकाल देंगे, अब इस फंदे को हम ऐसे सला एक और ये दो, धागे को पीछे लेकर जाएंगे ये जो तीन फंदे सीधे हैं एक फंदे को ऐसे सीधा बुन लेंगे ये जो बीच वाला फंदा है इसको बुनने के लिए दोनों धागे के नीचे से स्लाइड आल लेंगे फिर इस फंदे को लेंगे इसे सीधा बुनेंगे और दोनों के नीचे से ऐसे निकाल देंगे फिर ये एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे फिर धागा पीछे तीन फंदे सीधे जो हैं इसके पहले फंदे को ऐसे बुनेंगे बीच वाले फंदे को बुनने के लिए दोनो धागे के नीचे से स्लाई डालेंगे फिर इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे और इन धागे के नीचे से फंदे को निकाल देंगे फिर एक फंदा ये सीधा धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे धागा पीछे एक फंदा सीधा इन दोनो धागे के नीचे से सलाई लेंगे बीच वाले फंदे को सीधा बुनेंगे और फंदे को दोनो धागे के नीचे से वापस निकाल देंगे फिर एक फंदा सीधा और ल छटी सलाई है और उल्टी साइड है धागा अपनी तरफ कीर जिए और उल्टा बुनते हुए आप इसकी छटी सलाई को कम्प्लीट कर दीजिए तो ये देखे फिरंट 6 सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई है छे सलाईयों में ये डिजैन ओवर हो जाता है अब इन्हीं 6 सलाईयों को बार बार रिपेट कीजिए तो पहुत ही प्यारा सा आपका डिजैन बनता चला जाएगा नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए एस्टी उसके बाद 2 फंदे उल्टे फिर हम धागा अपनी तरफ रखेंगे तीन फंदो को स्लिप करेंगे और धागा अपनी डिजैन रिपेट हो जाएगा तो फ्रेंड्स अगर आपको ये डिजैन पसंद आया हो मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने सभी फ्रेंड्स ग्रूप में इसे शेयर कीजिए चैनल पर नई हैं सब्सक्राइब नहीं